Today our discussion topic is current through a NPN transistor. आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कि एक npn transistor में से करंट किस तरह से फ्लो करता है। इससे पहले हम लोग बात कर चुके हैं student biasing and formation of a transistor पे, तो वहाँ पे हमने देखा था कि transistor की बेसिकली दो तरह की टाइप्स होती हैं, npn transistor और PNP transistor. अगर हम लोग बात करें कॉमनली यूज transistor की तो वो हमारे पास होता है npn transistor. आइए आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करने जा रहे हैं कि एक npn transistor के अक्रॉस करंट किस तरह से फ्लो करता है। तो ये मेरे पास एक npn transistor है, ये इसका emitter terminal है, ये बेस और ये collector terminal है। आप लोग biasing requirements of a transistor में पढ़ चुके हैं। Base emitter junction should be a forward bias with the help of Vbb and base collector junction should be a reverse bias with the help of Vcc। और आप ये भी पढ़ चुके हैं कि Vcc का पोटेंशियल हमेशा Vbb के पोटेंशियल से ग्रेटर होना चाहिए। तो बेस emitter जंक्शन को फॉरवर्ड बायस हम लोग करते हैं। emitter देखें जो कि एन टाइप का बना हुआ है, इसको हम लोगों ने नेगेटिव टर्मिनल ऑफ Vbb के साथ कनेक्ट किया है। बेस जो कि पी टाइप का बना हुआ है, इसको हम लोगों ने positive terminal of Vbb के साथ कनेक्ट किया है। तो आप कह सकते हैं बेस emitter जंक्शन जो है ना यहाँ पे फॉरवर्ड बायस हो गया। सेकेंडली अगर हम लोग बात करें बेस collector जंक्शन की, तो बेस जो कि पी का बना हुआ है इसको हम लोगों ने कनेक्ट किया with the negative terminal of Vcc। जो collector है वो एन टाइप का बना हुआ है तो इसको हम लोगों ने कनेक्ट किया with the positive terminal of Vcc। तो आप कह सकते हैं बेस collector जंक्शन यहाँ पे क्या हो गया, रिवर्स बायस्ड हो गया। इनिशियली अगर हम लोग बात करें emitter की, तो emitter region में जो है ना स्टूडेंट यहाँ पे मेजॉरिटी में free electrons होंगे, उनको यहाँ पे मैंने रिप्रेजेंट किया है रेड डॉट्स की मदद से। तो देखिए जब हम लोगों ने बेस emitter जंक्शन को फॉरवर्ड बायस कर दिया, बेस collector जंक्शन को यहाँ पे रिवर्स बायस कर दिया, तो current in a NPN transistor किस तरह से इस्टेब्लिश होगा उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। देखिए emitter terminal को हम लोगों ने कनेक्ट किया with the negative terminal of Vbb और collector कनेक्टेड है with the positive terminal of Vcc। तो जब emitter के अक्रॉस नेगेटिव पोटेंशियल आएगा तो यहाँ पे मौजूद electrons जो है ना वो रिपल्शन फेस करेंगे। अब यूं कहें कि emitter जो है ना electrons को इस तरह से रिपेल करेगा, electrons को इस तरह से इंजेक्ट करेगा किस में, into a base region. Electrons from the emitter region are injected into a base region. Electrons emitter से base region में इंजेक्ट होंगे जब emitter base junction जो है ना फॉरवर्ड बायस होगा। तो electrons जब base region में आएंगे, base region जो है ना स्टूडेंट ये लाइटली डोप और स्मॉल इन अ साइज होता है। इसका एक तो साइज कम होता है बेस का और इसकी डोपिंग भी कम होती है। तो आप लोग बात करेंगे यहाँ पे जब electrons base region में आए तो यहाँ पे होगा क्या, देखिए electrons के फ्लो करने के दो पाथ हैं यहाँ पे, या तो electrons इस collector रीजन में चले जाएं या फिर इस बेस टर्मिनल की तरफ मूव करते हुए positive terminal of Vbb पे आ जाएं तो देखें ज़रा गौर से, हम बात करते हैं collector और base की। ये electrons जो emitter ने इंजेक्ट किए हैं base में, ये वो base terminal की तरफ मूव करेंगे या collector terminal की तरफ मूव करेंगे, ये डिपेंड करता है प्रोवाइडेड potential पे। आप लोग देखें collector को हम लोगों ने कनेक्ट किया with the positive terminal of Vcc और base यहाँ पे कनेक्टेड है with the positive terminal of Vbb। It means that base के क्रॉस भी positive potential है, collector के क्रॉस भी positive potential है। ज़्यादा potential किसके क्रॉस है, आप लोग जानते हैं Vcc का वैल्यू ज़्यादा होता है तो collector के क्रॉस potential का वैल्यू लार्जर होगा और base के क्रॉस potential का वैल्यू स्मॉलर होगा। It means that जब इलेक्ट्रॉन इंजेक्ट होंगे from emitter into a base, most of electrons will attracted toward the collector terminal. ये जो electrons emitter से base में गए हैं, क्योंकि collector के क्रॉस positive potential है, base में भी positive है, लेकिन collector का potential ज़्यादा है, तो सबसे ज़्यादा electrons जो है ना, मोस्ट ऑफ electrons, आप यूं कह सकते हैं almost all electrons which are accelerated from emitter into base are accelerated toward the collector terminal. वो collector रीजन में चले जाएंगे। जो इलेक्ट्रॉन base रीजन में आए थे, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे किस में, collector रीजन में, और यहाँ पे collector रीजन में मूव करते हुए on the positive terminal of Vcc पे पहुंच जाएंगे। Base में क्या होगा स्टूडेंट, देखें base लाइटली डोप्ड और स्मॉल रीजन है, इसमें एक तो लाइटली लाइट डोपिंग की वजह से मेजॉरिटी चार्ज कैरियर बहुत कम है, और यहाँ पे मेजॉरिटी चार्ज कैरियर चूंकि पी टाइप का ये बना हुआ है तो होल्स होंगे, बहुत कम electrons within the holes in a base of the transistor जो है ना वो रिकम्बाइंस होंगे। और आप यूँ कह सकते हैं कि बहुत कम electrons जो होंगे ना, जो emitter से आए हैं base रीजन में, वो base रीजन में मौजूद होल्स के साथ रिकम्बाइन करेंगे या base terminal के क्रॉस मूव करेंगे। सबसे ज़्यादा electrons एक्सेलरेट हो जाएंगे टूवर्ड the collector terminal. देखिए emitter से इलेक्ट्रॉन का फ्लो होगा तो emitter जंक्शन के क्रॉस जो है ना करंट बनेगा, उसको आप लोग नाम देंगे emitter करंट का। Base के क्रॉस जो small amount of current flow करेगा, small amount of electrons flow करेंगे इस base terminal के क्रॉस, उस करंट को नाम देंगे base करंट का। और जो most of electrons accelerated from the emitter into a collector region, collector region में जब electrons मूव करेंगे इस करंट को हम लोग नाम देंगे collector करंट का। आइए इसको समझते हैं हम लोग नेक्स्ट डायग्राम में। यहाँ से electrons इंजेक्ट हुए into a base region, base region light dope and small region है, मोस्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन चूंकि collector रीजन के क्रॉस potential ज़्यादा है, positive है, with the positive terminal Vbb connect, Vcc connected है, तो मोस्ट इलेक्ट्रॉन collector की तरफ क्या हो गए, एक्सेलरेट हो गए। बहुत कम इलेक्ट्रॉन स्टूडेंट जो है ना वो base terminal के क्रॉस मूव करेंगे। It means that यहाँ से जो emitter से इलेक्ट्रॉन मूव किए base में, base से बहुत कम electron toward the positive terminal of Vbb move करेंगे। Most of electrons which are injected from emitter into base will accelerate toward the collector terminal, और यहाँ से collector terminal से मूव करते हुए toward the positive terminal of Vcc की तरफ मूव करेंगे। आप यूं कहेंगे कि जो emitter करंट था, emitter की वजह से इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे थे, emitter करंट वो किस में स्प्लिट अप हो गया, वो कन्वर्ट हो गया base current and collector current. आप यूं कह सकते हैं अगर आप npn transistor के अक्रॉस करंट की वैल्यू की बात करें, current of a npn transistor would be equal to the sum of a base current and collector current which is equal to the emitter current. Collector current और base current का जो वैल्यू होगा, जो सम होगा, वो किसके इक्वल होगा? emitter current के इक्वल होगा। देखिए ना, emitter से इलेक्ट्रॉन आए हैं base में, base से गए हैं collector में, थोड़े बहुत आए हैं base टर्मिनल के अक्रॉस, तो मीन emitter करंट ही डिवाइड हो गया है base current and collector current के अक्रॉस। अगर हम लोग बात करें collector करंट और base करंट की, स्टूडेंट देखें जो electrons emitter से base में आए हैं, base region चूंकि लाइटली डोप्ड है, स्मॉल रीजन है इसका, तो यहाँ पे बहुत कम electrons base टर्मिनल के अक्रॉस मूव करेंगे, या फिर आप यूं कहें कि बहुत कम electrons base में मौजूद holes के साथ रिकम्बाइन होंगे। सारे के सारे ऑलमोस्ट सारे electrons जो है ना वो चले जाएंगे collector करंट में। It means that collector current का वैल्यू हमेशा base करंट की वैल्यू से ज़्यादा होगा। तो ये हमारे पास ब्लॉक डायग्राम थी npn transistor की। अगर हम लोग सैम्पल डायग्राम ड्रा करें npn transistor की, तो यहाँ पे मैंने इसकी यही वाली सर्किट को मैंने इस फॉर्म में दोबारा से डिजाइन कर दिया है। ये npn transistor, emitter, collector and base terminal, base and emitter, emitter N का है तो negative terminal of V B B, base P का है तो positive terminal of V B B, V B B की मदद से base emitter junction forward bias और Vcc की मदद से base emitter junction, base collector junction जो है ना वो रिवर्स बायस्ड हो जाएगा। देखिए यहाँ से electrons जाएंगे emitter से, emitter से जब electrons जाएंगे emitter टर्मिनल के क्रॉस स्प्लिट अप हो जाएंगे, डिवाइड हो जाएंगे, कुछ base की तरफ जाएंगे, कुछ इलेक्ट्रॉन base टर्मिनल की तरफ मूव करेंगे, base की तरफ मूव करते हुए पहुंच जाएंगे positive terminal ऑफ Vbb पे, और कुछ इलेक्ट्रॉन जो होंगे जो emitter से, बल्कि बहुत ज़्यादा electrons जो हैं वो जाएंगे collector से यहाँ से फ्लो करते हुए आ जाएंगे positive terminal ऑफ Vcc। जो electrons emitter से इमिट हो रहे हैं उसकी वजह से जो करंट होगा उसको emitter करंट का नाम देंगे, IE से इसको रिप्रेजेंट करेंगे, और जो electrons फ्लो करेंगे toward the base terminal of a transistor वो वो जाएंगे positive ऑफ Vbb पे, तो इनको हम लोग, इनकी वजह से जो करंट होगा इस transistor में उसको हम लोग IB का नाम देंगे, base करंट का। And most of electrons which are injected into a base will accelerate toward the collector terminal. Collector terminal के क्रॉस जो current flow करेगा, जो electrons फ्लो करेंगे उनकी वजह से जो करंट होगा उसको collector करंट या IC से रिप्रेजेंट करेंगे और ये पहुंच जाएंगे Vcc पे। अगर हम लोग बात करें direction of a current through a npn transistor, तो ये तो हमने इस डायग्राम में बात की है the direction of flow of a electrons through npn transistor के npn transistor में electrons के फ्लो की क्या डायरेक्शन होगी, तो वो ये है। अगर हम लोग बात करें direction of a flow of a current in npn transistor, तो आप लोग जानते हैं हम लोग करंट की डायरेक्शन कन्वेंशनली लेते हैं, positive चार्जेस वाली लेते हैं। तो यहाँ पे जो electrons की जो मूवमेंट है, आप कहेंगे जो करंट की डायरेक्शन होगी opposite to the movement of electron होगी, तो उसको हमने इस सर्किट डायग्राम में करंट की जो है ना डायरेक्शन उसको यहाँ पे डिनोट किया है, रिप्रेजेंट किया है, जो कि opposite to the flow of electrons है। देखिए यहाँ से Vbb के अक्रॉस ये base emitter junction, Vcc के अक्रॉस base collector जंक्शन, ये रिवर्स बायस, ये फॉरवर्ड बायस। और याद रखें base emitter जंक्शन को हम लोग इनपुट लूप बोलेंगे, base collector को आउटपुट लूप का नाम देंगे। देखिए Vbb के क्रॉस जहाँ से करंट जो फ्लो करेगा उसको हम लोग नाम देंगे emitter करंट का। emitter करंट इस पॉइंट पे कन्वर्ट हो जाएगा base current and collector current. यहाँ से Vbb के क्रॉस जो करंट फ्लो करेगा emitter करंट होगा, यहाँ पे बेस टर्मिनल के क्रॉस IB इसको बोलेंगे, और यहाँ से होता हुआ जो collector के क्रॉस होगा उसको IE, सॉरी जो emitter के क्रॉस होगा उसको IE emitter current का नाम देंगे, और यहाँ से जो करंट फ्लो करेगा from the positive terminal of Vcc इसको collector करंट का नाम देंगे। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, Vbb से यहाँ से emitter करंट फ्लो किया, emitter करंट जो है ना वो डिवाइड हुआ base current and collector current में। emitter करंट देखें बेस के cross IB current base current होगा, और emitter के क्रॉस जहाँ पे करंट होगा emitter करंट, और collector करंट कैसा होगा, positive ऑफ Vcc से यहाँ से collector करंट फ्लो करेगा। ये यहाँ पे npn transistor में कुछ करंट फ्लो करेगा। जैसा कि हम लोग बात कर चुके हैं कि npn transistor में जो टोटल करंट होता है वो सम होता है base current plus collector current which is equal to the emitter current. अगर आप लोग इस सर्किट डायग्राम में जहाँ पे हम लोगों ने करंट की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट किया है, आप लोग किरचॉफ फर्स्ट रूल को अप्लाई कर दें। किरचॉफ फर्स्ट रूल जो है, the current flowing towards a point is same the current flowing away from that point, और sum of the all current flowing in a close circuit is equal to zero. एक क्लोज सर्किट में करंट फ्लो करता है जो उसका वैल्यू कितना होता है, सम उसका कितना होता है, जीरो होता है। देखने गौर से ये पॉइंट है, इसकी तरफ फ्लो कर रहा है emitter करंट, और यहाँ से इस पॉइंट से अवे फ्लो कर रहा है base current and collector current. Mean emitter current जो टुवर्ड द पॉइंट फ्लो कर रहा है, collector and base current away from the point flow कर रहे हैं, तो दोनों का जो सम होगा emitter करंट के इक्वल होगा। तो ये हमारे पास current equation of npn transistor है, emitter current is equal to base current plus collector current. अगर हम लोग बात करें gain of this npn transistor, वो होता है output current dividing by input current. यहाँ पे इसको बोलेंगे collector current to the base current. The ratio between the collector current to the base current is equal to the beta and beta is known as the gain of a npn transistor. मैंने आपको बताया था कि base emitter junction input loop होता है, base collector output loop होता है। input लूप का जो करंट होता है वो base करंट होता है, आउटपुट लूप का जो करंट होता है वो collector करंट होता है। Output current dividing by input current, this is equal to beta and beta is known as the gain of a transistor. हम लोग बात कर चुके हैं कि एक npn transistor में जो base करंट होगा, क्योंकि base करंट लाइटली डोप्ड होगा, स्मॉल इन साइज होगा, उसके क्रॉस बहुत कम इलेक्ट्रॉन फ्लो करेंगे, तो base करंट का वैल्यू हमेशा npn transistor में वेरी स्मॉल होगा as comparing to the collector current. Collector current का वैल्यू ऐसा कि लार्ज होता है और base करंट कम होता है, डिनोमिनेटर में base करंट का वैल्यू कम होगा तो ओवरऑल जो गेन होगा transistor का वो कैसा होगा, लार्ज होता है। npn transistor का जो गेन होता है स्टूडेंट वो सेवरल हंड्रेड्स में होता है। तो ये हमारा आज का लेक्चर था जिसमें हम लोगों ने बात की है current flow in a npn transistor. इसके साथ ही अल्लाह हाफिज़।